हुए हैं और हमारे ब्यूरो एग्जीक्यूटिव उनके साथ इस वक्त मौजूद हैं। Manish ji, over to you.
जी कहना, देखिए haryana में आठवीं से लेके आठवीं के बाद अगर कहें तो नौवीं से लेके बारहवीं तक की जो क्लास है वो खुली हुई है। कोरोना काल में haryana गवर्नमेंट ने ये बहुत बड़ा फैसला लिया और कहीं ना कहीं फर्स्ट स्टेज में देखा गया था कि कोरोना ने अपनी छाप छोड़ी थी, लेकिन दूसरे स्टेज में बढ़िया तरीके से स्कूल में बच्चे आ भी रहे हैं और education चल भी रहा है। हमारे साथ शिक्षा मंत्री हैं, उनसे जानेंगे कि आखिरकार कैसी कैसी क्या क्या व्यवस्थाएं की गई है। नमस्कार सर।
जी नमस्ते जी। देखिए, हमने पहले भी सबसे पहले क्लासेस शुरू की थी, लेकिन बीच में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आई कि कुछ बच्चों को जो कोरोना पॉजिटिव मिले, जबकि हालांकि हम रोज़ाना चेकिंग कर रहे थे, कोई इस प्रकार के लक्षण दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन जब सभी बच्चों का टेस्ट किया गया तो उनमें से लगभग एक सौ सतहत्तर के करीब बच्चे पॉजिटिव पाए गए। इसके लिए हमने फिर दोबारा से क्लासें बंद कर दी थी और उसके पंद्रह दिन के बाद दोबारा से जब उसकी शुरुआत की तो अभी बच्चे आने शुरू हो गए और काफ़ी अच्छी संख्या में बच्चे आने शुरू हो गए। तो जिस प्रकार से हमारी ऑनलाइन education थी वो भी हमारा देने का उसी प्रकार से क्रम चला हुआ है और बच्चे वहाँ भी आ सके, लेकिन उसमें हमें अभी तक केवल नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ, ट्वेल्थ चार क्लासों के बच्चे हमारे पास आ रहे अभी। और धीरे धीरे हमारा प्रयास है कि अगर ये सारा कुछ ठीक चलता है तो आने वाले पंद्रह बीस दिन में हमारा विचार है कि हम फिर जो छोटी क्लास है उससे छठी, सातवीं, आठवीं तो वो भी शुरू करने पे विचार करेंगे।
सर एक बात जानना चाहेंगे कि पीछे एक मीटिंग हुई मुख्यमंत्री जी के साथ, आपके अधिकारियों के साथ मीटिंग की आपने, दसवीं और बारहवीं की जो परीक्षा का जो है उसके ऊपर काफ़ी जो है चिंतन गहन किया गया, तो क्या लगता है आपको कि दसवीं और बारहवीं का परीक्षा कब से haryana गवर्नमेंट शुरू कर रही है?
नहीं, देखिए अभी कोई फैसला तो हमने नहीं किया है कि किस टाइम से शुरू करेंगे, लेकिन उम्मीद है कि अप्रैल के लास्ट में हम परीक्षा लेंगे बच्चों की, ताकि उनको टाइम मिल सके, तैयारी करने का टाइम मिल सके। जो आम रूटीन में तो होती है, जो मार्च में होती है, उसकी बजाय हम अप्रैल लास्ट में लेंगे ताकि एक टाइम मिले, लेकिन अभी तक कोई फाइनल नहीं हुआ है।
एक और भी बात लगातार घोषणा भी की गई और आपने भी बताया था कि जो आठवीं से लेकर बारहवीं तक के क्लास के बच्चों को टैब देने की व्यवस्था की गई है। लगभग आठ लाख बीस हज़ार विद्यार्थी का हमारे पास ग्राफ सामने आया है। क्या इस पे उस मीटिंग में क्या मंथन हुआ और कब तक विद्यार्थी को जो एक उम्मीद है कि सरकार से टैब मिलने की, तो उसकी योजना कब से शुरू कर रहे हैं?
देखिए, बहुत जब स्टार्टिंग में हमने इस पर विचार किया था तो फिर उसमें दो तीन बातें आई थी कि भाई एससी को दे दें, दूसरों को ना दें, या इसको दें उसको दें। लेकिन मेरे मन में एक बात थी कि जो बच्चे हमारे पास है लगभग सरकारी स्कूलों में गरीब बच्चे हैं, तो वो भले ही चाहे एससी ना भी हो, लेकिन उनकी पोजीशन ऐसी है नहीं। तो और मुझे लगता, मुझे जो मेरा मन था कि भी सभी बच्चों को मैं देना ही चाहिए, तो ऐसा निर्णय हमने लिया। माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसको स्वीकार कर लिया कि बिल्कुल आपकी बात सही है और सभी बच्चों को हमें देना चाहिए। तो वो सारा मामला प्रोसेस में था। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने बैठक ली, हमने एक जो टैब था वो फाइनल कर दिया था, लेकिन अभी माननीय मुख्यमंत्री ने थोड़े चेंज किए उसमें और वो अच्छे किए। जैसे हमारा आठवीं से दसवीं तक का था जो हमारा, तो हमारा तो सारा का सारा एक ही था, जो सात इंच का टैब था वही हमने फाइनल किया था। लेकिन अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया कि जो आठवीं से दसवीं तक के बच्चे हैं उनको आठ इंच का, उसकी स्क्रीन आठ इंच की होगी, और जो दसवीं से बारहवीं तक के हैं उनके लिए जो स्क्रीन होगी वो दस इंच की होगी, ताकि और अच्छे तरीके से बड़ा आकार में वो देख सकें। और उसका लगभग हमने पूरा फाइनल कर दिया, जल्दी वो टैब देने वाले हैं। जबकि हमारे मुकाबले में अगर दूसरे प्रदेशों में देखें तो मेरा ख्याल है कुछ नहीं, अभी पंजाब ने जो दिए हैं वो उन्होंने केवल ग्यारहवीं और बारहवीं को दिए, और उन्होंने दिए दो लाख, और उन्होंने दिए फ़ोन, उस पर जो लावा का है वो फ़ोन दिया उन्होंने, जबकि हमारा जो टैब है उससे काफ़ी ज़्यादा महंगा, लगभग तीन गुना महंगा है हमारा उनसे, और वो हम उनको देंगे तो जिससे अच्छी पढ़ाई हो सके। हमारा पूरा प्रयास है कि हमारे बच्चे अच्छा कर सकें। और मुझे खुशी है इस बात की कि पिछले साल जो जो रिजल्ट आया, जो अभी पीछे, वो भी अच्छा रिजल्ट आया, अच्छा प्रयास किया। अभी आईआईटी में जो बच्चे आए तो उससे भी हमारा बहुत, उन्होंने हमारा हौसला बढ़ाया, बच्चों का तो बढ़ाया लेकिन हमारा भी हौसला बढ़ाया कि हमारे पच्चीस बच्चे हैं जो आईआईटी में सिलेक्ट हुए अब की बार। जबकि आपके टीवी पे भी बाहर भी सारा का सारा एडवर्टाइज है कि दिल्ली ने बड़ा चमत्कार कर दिया। दिल्ली का एक बच्चा आया सिर्फ, सरकारी स्कूल में उनका एक बच्चा आया, हमारे पच्चीस बच्चे आए। तो अच्छा परिणाम है रहा और हमारा प्रयास है कि अच्छे परिणाम आने चाहिए।
एक बात करेंगे टूरिज्म और फॉरेस्ट को लेके कि टूरिज्म को लेके लगातार आपने जब आपके पास टूरिज्म मंत्रालय आया तो लगातार आप उसमें एक्शन में देखे कि टूरिज्म को बेनिफिट में लेके आना है, तो आखिरकार एक साल बीत गया, अब क्या लग रहा है आपको कि टूरिज्म वाकई में फ़ायदा में आएगा?
देखिए, टूरिज्म तो इस समय बहुत हालत ख़राब है। कोरोना की वजह से सरकार की तो है ही, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में भी जो लोग काम कर रहे थे वो भी बहुत ख़राब हालात में है। लेकिन हम थोड़ा चेंज करना चाह रहे थे टूरिज्म में कि भाई मैंने विधानसभा में आश्वासन भी दे रखा था कि होम स्टे पॉलिसी हम लेके आएंगे और वो लगभग लगभग तैयार है हमारी, तो हम उस दिशा में बढ़ना चाह रहे हैं। हम चाहते हैं कि टूरिज्म जो है ना, जो वो रोजगार का साधन बनना चाहिए, होटल चलाने का नहीं। अभी तक हमारा टूरिज्म जो है वो लगभग लगभग होटल चलाने तक ही है। कुछ हम चलाते हैं, कुछ कुछ हमारे ग्राहक हैं जो आते हैं टूरिज्म की वजह से, वो प्राइवेट में चलाते हैं, कुछ हमारे पास भी आते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये होटल चलाने की बजाय ना जी, ये जाना चाहिए लोगों के पास, हम व्यवस्थाएं दें कि लोग प्रभावित होकर देखने के लिए आएँ, लेकिन फिर होम स्टे पॉलिसी के अंतर्गत वो कहीं ठहरे। जो भी पर्यटक आता है ना जी कहीं से भी, वो पर्यटक वहाँ के कल्चर को देखना चाहता है। अब कोई भी आदमी बाहर से आया ना तो देखना चाहता है haryana के लोग रहते कैसे हैं। भाई जैसे हमारी मुर्रा नस्ल की भैंस है, तो उसने मुर्रा नस्ल की भैंस सुन तो रखी, देखी नहीं, पर वो इतना प्रभावित है, वो देखा यार वो होती कैसी है भैंस, या रखते कैसे हैं, ये खेती करते कैसे हैं, ये खाते कैसे हैं, उठते कैसे हैं, बैठते। अगर मान लो मैं केरल में जाऊँ तो मेरा मन यही करेगा होटल में ठहरने का नहीं, मेरा मन करेगा कुछ केरल के लोगों के बीच में चले जाऊँ ना, मैं देखूँ वो कैसे रहते हैं, या तमिलनाडु के लोग कैसे रहते हैं, या बिहार के लोग कैसे रहते हैं। तो हम चाह रहे हैं कि हम इस तरीके का टूरिज्म डेवलप करना चाह रहे हैं। अब उसमें टाइम तो लगेगा, लेकिन हम उस दिशा में बढ़ना चाह रहे हैं और उसके लिए हम पॉलिसी भी लेके आ रहे हैं। और आने वाले टाइम में हम चाहते हैं कि ये कुछ हज़ार जो है ना, कुछ सौ जो कर्मचारी हमारे हैं, यही ना बल्कि बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार मिलना चाहिए। हमारे नौजवान जो है उस काम को शुरू करें और उनको बड़ी संख्या में रोजगार मिलना चाहिए। तो अगर हम इसको करने में सफल रहे तो मैं समझता हूँ बड़ी उपलब्धि होगी।
बयालीसवें दिन हो गया किसान आंदोलन का। किसान लगातार अपना आंदोलन जो है वो उग्र करते करने की बात कर रहे हैं कि हम आंदोलन और तेज करेंगे और तेज करेंगे। ट्रैक्टर मार्च को लेके बात हो रही है, क्या लगता है कि किसान और सरकार में कहाँ चूक हो रही है? जो बातचीत का जो आठवीं दौर भी खत्म हो चुकी है और अब नौवीं दौर की बातचीत होनी है, कहाँ गैप हो रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी समस्या तो ये है ना जी कि कोई समस्या नहीं है कोई, मतलब मैं भी किसान हूँ और मैं लगातार सोशल मीडिया पे ही ज़्यादा इसकी चर्चा है और मैं सोशल मीडिया पे खूब देखता हूँ, खूब। अभी तक मुझे कहीं भी कोई भी बात जो ये नेता हैं, आंदोलनकारी हैं, इनका कोई पॉइंट मुझे आज तक मिले ही नहीं जो इन्होंने कहा होगा ये, ये, ये गड़बड़ है, ये गलत है। सरकार ने कहा कि भाई अगर आपको कोई शिकायत है तो हम इसमें बदलाव कर देते हैं। अब बदलाव करने के लिए कुछ है नहीं, कहें क्या। अब मुझे ये नहीं समझ में आता कि आंदोलन है किस बात का। मतलब एक चीज अगर मेरे को ज्यादा दी गई तो उस बात का आंदोलन। मुझे पहले इस बात की छूट थी कि मैं मंडी में पड़ा अनाज लेके जाऊंगा, वहां बेच के आऊंगा, एमएसपी बेच के आऊंगा। अब उस सरकार ने मेरे को एक छूट दे दी कि अगर आप बाहर बेचना चाहो बाहर भी बेच लो। अब ये कह रहे पहले बेच सकते थे बाहर, ठीक है इनकी बात, बेच सकते थे, लेकिन बेच सकते थे, खरीद नहीं सकते थे, क्योंकि किसान को तो कोई कुछ नहीं कहता। लेकिन जब कोई खरीदार बाहर से खरीदता था और वो उसको लेके जाता था तो मार्केट कमेटी वाले उसको पकड़ लेते थे। उसने कहा आपने मेरी मार्केट फीस की चोरी कर ली।
अब वो आदमी कहीं चक्की पे लेगा, चक्की के ऊपर भी छापा लग जाता था कि भाई आपने कैसे खरीद ली, क्योंकि आपने मार्केट फ़ीस की चोरी करी। चाहे उसका आगे कोई प्रोसेस करने वाला था उसके खिलाफ भी कार्रवाई होती, जो खरीदने वाला था उसके खिलाफ भी कार्रवाई होती। तो इसकी वजह से जो खरीदार थे वो कम थे, जिन लोगों का रसूख था वही तो कर सकते, जिनका नहीं था वो नहीं कर सकते। अब सरकार ने छूट दे दी कि कोई भी अगर बाहर बेचना चाहे बाहर बेच दे, सरकार की कोई रोक नहीं है। तो जब ये छूट मिलेगी तो स्वाभाविक ही होगा कि ज़्यादा बिना रसूखदार जो लोग हैं लेकिन Business में है वो भी आएंगे, और जब वो आएंगे तो निश्चित तौर से ग्राहक बढ़ेगा, और जैसे ही ग्राहक बढ़ेगा तो रेट भी बढ़ेगा। तो इससे सौ परसेंट फायदा किसान का ही है। अब मुझे नहीं पता कि क्यों इस बात की दिक्कत है रही। और वो कह रहे हैं कि मंडी खत्म हो जाएगी। मंडी कैसे खत्म हो जाएगी? आप क्या सोच रहे हैं कि मंडी जैसे ही ये कानून होगा और या दो परसेंट लोग बाहर बेच देंगे या तीन परसेंट बेच देंगे या पाँच परसेंट बेच देंगे, आने वाले पंद्रह साल में बीस परसेंट तक भी चले जाएंगे लोग, या बीस साल तक बीस परसेंट तक भी चले जाएंगे, तो मंडी का खत्म अस्सी परसेंट कहाँ बेचेंगे? और दूसरी बात मेरी यह है कि अगर मान लो इसके कोई नुकसान होंगे, पहले प्रयोग तो करो इसने, वो एक एडवर्टाइज कर, कर आती है ना, वो पहले इस्तेमाल करो ना, क्या पहले, हाँ फिर विश्वास करो।
विश्वास करो, पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास।
भाई पहले देख तो लो क्या नुकसान होगा, बिना देखे ही कर दिया फाइनल कि भाई ये तो गलत है, जबकि उसके लक्षण भी दिख रहे हैं कि वो पॉजिटिव है। अब ऐसे ही जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, अब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में सरकार ने ये तो नहीं कहा कि आपको कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करनी पड़ेगी, आपको छूट दी, आप करो ना करो इसका तो कोई नहीं। सरकार ने केवल नियम बनाए क्योंकि आने वाली जो नस्ल है, हमारे जो लोग हैं, हमारे जो बच्चे हैं, उनका इंटरेस्ट खेती में घटता जा रहा, क्योंकि खेती में प्रॉफिट कम है, इसलिए खेती में प्रॉफिट कम है तो इसलिए वो छोड़ते जा रहे हैं। तो ऐसे में मैं ज़्यादा लोग हैं जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करना चाहेंगे। मान लो मेरे बच्चा नहीं करता तो मैं सोचूंगा मैं अपनी ज़मीन ठेके पे दे दूं, या कहीं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कुछ भी हो मैं उसमें कहीं वो कर लूँ, वो भी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, ठेके पे देना भी, तो उस साइड में लोग बढ़ेंगे। तो इसलिए सरकार ने एक नियम बनाई दी किसान के पक्ष के कि भाई कोई किसान का शोषण ना कर सका। ऐसा ना हो गए मान लीजिए उसने कॉन्ट्रैक्ट किया और वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं आया और उसके ऊपर इतना फाइन कर दिया कि किसान तबाह गया। तो उसने नियम बना दिया कि भाई अगर मौसम में परिवर्तन हो गया, ओले पड़ गए या पाला पड़ गया या बारिश ज्यादा हैगी, उसकी फसल नष्ट होगी, तो उसने जो कॉन्ट्रैक्ट किया उसको फुलफिल करने के लिए मजबूर बाध्य नहीं है, वो नहीं कर सकता फुलफिल। दूसरा, आपने उसके पैसे रोक लिए और आप पैसे नहीं देते, वो कहां जा बेचारा। तो सरकार ने एक नियम बना दिया कि भाई अगर तीन दिन के बाद आप इसकी पेमेंट करोगे तो आपको ब्याज के समेत पेमेंट करनी पड़ेगी। तीसरा कि भाई अगर आपने कोई इंफ्रास्ट्रक्चर वहां खड़ा कर दिया, आपने पॉली हाउस लगा दिया, कुछ भी लगा दिया, लेकिन आपका कॉन्ट्रैक्ट तो समाप्त हो गया, आप वहां से डरते नहीं क्योंकि आप पैसे वाले आदमी हैं और वो छोटा किसान है दो एकड़ का, वो आपके आगे बोल नहीं सकता। तो सरकार ने कानून बना दिया भाई ये पंद्रह दिन है, इसमें आपने अपना पॉली हाउस हटा लिया, हटा लिया, नहीं तो पॉली हाउस किसान का हो जाएगा, उसके बाद आप इसमें दावा नहीं कर सकते। तो ऐसे नियम। और दूसरा, अब उसने मेरे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई टमाटर आप पैदा करोगे तो मैं टमाटर इस, आपका इस रेट लूंगा। मेरे टमाटर का रेट उसने तीस रुपए फिक्स कर लिया मेरे लिए, लेकिन मार्केट में जाएगा टमाटर का रेट सत्तर रुपये गया। तो फिर सरकार ने एक नियम बनाया दिया कि भाई इस प्रॉफिट में भी आपने हिस्सा देना पड़ेगा इसका, ऐसा नहीं है कि आप तीस पे ही खड़े रहोगे। डाउन आवेगा तो वो लेगा, लेकिन अगर अप ज्यादा जाएगा तो उसमें कुछ ना कुछ हिस्सेदारी उसकी एक लिमिट कर दी कि ये हिस्सेदारी किसान की दी है। तो ऐसे नियम किसान के पक्ष के बनाए दिए कि अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करना चाहें तो ये नियम रहेंगे जो आपके लिए आपको सुरक्षित रखेंगे। तो इसमें किसान का नुकसान क्या, किसान को सारे फायदे ही फायदे, और कोई मजबूरी थोड़ी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करनी ना करो। अभी ये कह रहे हैं उस पर अडानी कब्जा कर लेगा, उस पर अंबानी कब्जा कर लेगा, उस पर फलाना कब्जा कर लेगा। अब वैसे ही लोगों को डराने का काम कर रहे हैं। तीसरा स्टॉक पे ऐतराज है कि भी स्टॉक की आपने छूट दे दी, अगर ऐसे स्टॉक होगा तो सारा स्टॉक जब कर लेंगे ये बड़े बड़े आदमी, तो गरीब आदमी को तो अनाज ही नहीं मिलने का, मतलब डराने का काम। अब ये जब स्टॉक तो पहले भी कराते इस देश में, ऐसा तो स्टॉक होते, मेरे याद है हम भी स्टॉक कर दे, मान लो अगर हमारा स्थिति ठीक थी तो हम भी अपने गेहूं रोक ले करते भी आगा जब बाद में बेचेंगे गेहूं और उसमें भी का मैं नहीं, बहुत किसान थे ऐसे, बहुत किसान भी स्टॉक कर थे, अच्छा व्यापारी भी स्टॉक कर था, लेकिन देश में एक किल्लत थी अनाज की और उसके रेट बहुत ज्यादा बढ़ जाते, तो सरकार एक नियम ले गया कि भी कोई आदमी भी स्टॉक कर नहीं सकता, इतनी एक सीमा निर्धारित कर दी, इतना तो कर सका, इससे फालतू कर नहीं सकता, क्योंकि देश में समस्या थी, अनाज नहीं था। आज तो देश में दुगने से भी ज्यादा अनाज है, जितना हमने चाहिए उससे दो गुना से भी ज्यादा है, और सरकार के पास इतने संसाधन नहीं है कि उसको सारे को स्टॉक कर सके। अब आप का टीवी कई बार दिखाता है कि यहाँ गेहूं सड़न लग रही, सरकार क्या कर रही है, या फलानी जगह फसल खराब हो रही, ये खराब हो रही, क्योंकि सरकार के पास उतने संसाधन नहीं है कि सारे को स्टॉक कर सके। तो प्राइवेट सेक्टर से भी लोग आने चाहिए, हर जगह प्राइवेट सेक्टर से लोग आ रहे, तो खेती में क्यों नहीं आने चाहिए? मैं खेती में भी आने चाहिए, तो खेती भी उस तरीके से बढ़नी चाहिए। तो ऐसा अगर कोई प्राइवेट आदमी है कि स्टॉक करता है, उसको साफ करता है, अच्छी करता है, उसको बेचता है, तो हमें हमें क्या दिक्कत है? अगर मेरी गेहूं खराब होती है तो गेहूं खराब होने का मतलब केवल गेहूं खराब होना नहीं है, देश के संसाधन भी तो खराब हो रहे। बात पैसे की नहीं है, बात खाली पैसे की नहीं है। उस जमीन में से मैंने पैदा करी, उसमें खाद भी डाला, पैदा भी करी, उसमें लेबर भी खर्च करी, यानी सारी चीज नष्ट हुई, खाली पैसे पैसे की बात नहीं है, संसाधन नष्ट हुए देश के। तो वो संसाधन नष्ट ना हो, वो पैसे वाला आदमी क्या करेगा कि भाई स्टॉक कर लिया और अगर उसको जरूरत होगी तो वो दूसरे देश में बेच सका, बाहर भी मैं तो बेच सकता, दूसरे देश में जाएगा, लेकिन वो बेच सका। अब हमारा शुगर मिल है, हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रहे हैं बहुत लंबे टाइम से, मेरा लगा सत्तर अस्सी साल हो होंगे। अब अगर हम सारे गुड़ बनावा तो हम गुड़ में कहाँ तक ले जा सका, बहुत दूर नहीं लेकर जा सकते और बिगड़ेगा भी नहीं है। लेकिन क्योंकि शुगर मिल है, वो पैसे वाला आदमी है, वो अच्छी चीनी उसकी बनावा, हमारे से अच्छा रेट दे, हम भी ठीक है, वो चीनी बनाओ दूसरे देशों में। आज की तरीका मेरे ख्याल दस देश ऐसे हैं जहाँ वो चीनी बेच रहे हैं, तो वो ले जा सका।
तो हर चीज़ का एक महत्व है, लेबर का भी एक महत्व है, पूंजी का भी महत्व है और लेबर का महत्व है, दोनों चीज़ों का महत्व है। तो ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ये तीनों के तीनों बिल सौ परसेंट किसान के हित में बिल्कुल बहकाने का काम कर रहा है, क्योंकि जब पॉइंट टू पॉइंट चर्चा की बात सरकार कहती है, आपने अभी तक जितना देखा वो सारे के सारे में कहेंगे वो हमारे पास हमारे साथ पॉइंट पर चर्चा करना चाहेंगे, तो पॉइंट पर तो चर्चा है करा, वो कहें हम उस पर चर्चा नहीं करना चाहते, बिल रद्द करो। तो अब ये ये जिद क्या दिखा रही है? ये जिद यही दिखा रही कि वास्तविकता में हमने जो कानून व्यवस्था की स्थिति है उसको खराब करना किसी भी तरीके से, केवल और केवल एक टारगेट है, कानून व्यवस्था खराब करना। और मैं दावे के साथ कह रहा, मैंने उस दिन यह बात कही थी जिस दिन आपने मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस ली थी, मैंने उस दिन कहा था कि मुझे पता है कि इनकी मंशा क्या है, और इनकी मंशा केवल और केवल एक है कि सरकार किसी तरीके से बल प्रयोग करा और फिर ये दुनिया को दिखाते हुए ना कि देखो जिस मोदी को तुम कह रहे थे किसान का हितैषी है, जिस मोदी को कह रहे थे ये है, तो उसने ये बल प्रयोग करा केवल और केवल। अब ये, ये क्या एजेंडा है कि छब्बीस जनवरी ने हम ट्रैक्टर लेकर वहां जाएंगे, क्या, क्या टारगेट है? केवल एक टारगेट है, क्योंकि सरकार बल प्रयोग नहीं कर रही, और कर क्यों नहीं रही? क्योंकि उसके साथ किसान है, किसान है। ये सारा, सारे किसान नहीं, आगे जो है दो तीन चीजें हैं इसमें। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अव्यवस्था फैलाना चाहें, उन्होंने शुरू कर दिया काम, वो केवल अव्यवस्था फैलाना चाहें, देश में गड़बड़ करना चाहें, उन्होंने आंदोलन शुरू कर दिया। और जब वो थोड़ा सा जोर पकड़ गया किसी भी नाम से, तो फिर राजनीतिक पार्टी ने सोचा कि भी हम भी इससे फायदा उठा लें, इसमें हम भी जी मिले, कुछ मिल जाएगा मैंने भी, क्योंकि हम इनकी सपोर्ट करेंगे तो कल ना शायद वोट मिल जाएगी। और तीसरा है इनोसेंट किसान, जो शरीफ किसान है जिसको पता नहीं है, उसको बका के वहां ले आ गया। तो डर जो लगता है ना सबसे बड़ा, वो उस, उससे लगता है जो भला है, जिसको पता नहीं है, जिसको जानकारी नहीं है, जिसको बकाया के लेकर आए वो है। और उसके द्वारा ये गलत वो करना चाहते हैं कि किसी तरीके से सरकार बल प्रयोग कर दे और ताकि दुनिया में ये वो करना चाहे। और नहीं तो इन कानून में कोई कमी नहीं है, ये कानून बिल्कुल सौ परसेंट किसान के हित में है।
बहुत बहुत धन्यवाद गुर्जर साहब आपका। तो ये दरअसल शिक्षा की बात अगर करें तो haryana में, haryana एक पहला ऐसा राज्य बनेगा जहां पे कि बच्चों को आठ लाख बीस हजार गरीब बच्चों को जो सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं उनको टैब देने की व्यवस्था की जा रही है। वहीं पर किसान आंदोलन को लेकर शिक्षा मंत्री का बयान है कि दरअसल इस आंदोलन को गलत रास्ते पे लेके जाया जा रहा है और सरकार बल प्रयोग करना नहीं चाहती है, लेकिन आंदोलनकारी सरकार को मजबूरन मजबूर करने पे लगे हुए हैं। अश्विनी कुमार के साथ मनीष कुमार, Khabar Fast, चंडीगढ़।